चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं। Redox Reaction का लास्ट लेक्चर है अपना ये, ठीक है। अब इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। पहले तो मैं बता दूं इस लेक्चर में क्या-क्या होने वाला है। इस लेक्चर में अपन टाइप ऑफ रिएक्शन के बारे में पढ़ेंगे और बैलेंसिंग हम सीखेंगे, तो हमारा रेडॉक्स पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद जो थर्ड पार्ट आता है वो आता है Mole Concept-3, और उसको हम वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, जिसमें हम सारे प्रकार के टाइट्रेशन कवर करेंगे, पूरा डिटेल में अपन पढ़ेंगे। जितने भी बची हुई चीजें वो सारी की सारी हम Mole Concept-3 में पढ़ते हैं, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में पढ़ते हैं। अभी अपने पास आज का जो लेक्चर है उसमें क्या पढ़ेंगे हम, टाइप ऑफ Redox Reaction पढ़ेंगे अपन, ठीक है, और बैलेंसिंग सीखेंगे Redox Reaction वाले मेथड से क्या होता है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन मेथड से। चलो स्टार्ट करते हैं। कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, इसमें क्या होगा आपके पास, जैसे कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है, दो चीजें कंबाइन हो रही हो तो ए प्लस बी से क्या बन रहा है, सी। इस टाइप की रिएक्शन होगी कॉम्बिनेशन। कैसी एग्जांपल से समझ जाओगे आप। जैसे मान लो मैंने लिखा है आपके सामने Mg प्लस N2, तो ये क्या दे रहा है, Mg3N2, ठीक है। हिट एंड ट्रायल से आप इसको बैलेंस भी कर सकते हो, यहाँ तीन Mg तो यहाँ तीन कर देना, यहाँ दो N है तो यहाँ पर दो N है, ठीक है। वो बैलेंस करके नहीं लिख रहा हूं, मैं आपको समझा रहा हूं कि रिएक्शन कैसी होती है। तो A प्लस बी से C बना दो, Mg प्लस N2 से क्या बना, Mg3N2। जैसे कैल्शियम प्लस O2, ये क्या बना रहा है आपके लिए, CaO, इस टाइप से। तो ये क्या होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। आपको चेक करना है क्या ये रिडॉक्स है, तो वो कैसे चेक करोगे, ऑक्सीडेशन मेथड से। जैसे इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, जीरो, और यहां Mg का क्या है, प्लस टू, मतलब ऑक्सीडेशन हो रहा है। और यहां N2 में नाइट्रोजन का क्या है, जीरो, और यहां नाइट्रोजन का होता है माइनस थ्री, नाइट्राइड है ये, ध्यान रखना। कभी भी आपके सामने लिखा हो नाइट्राइड, तो नाइट्राइड होता है N के ऊपर थ्री नेगेटिव, ठीक है, ऐसा होता है ये। इसी तरीके से आप इसको चेक कर सकते हो, इसका जीरो, इसका जीरो, यहां प्लस टू और यहां माइनस टू, कैल्शियम का ऑक्सीडेशन और ऑक्सीजन का रिडक्शन हो रहा है, तो ये क्या हो गई आपकी कॉम्बिनेशन रिएक्शन। आगे बढ़ते हैं, डीकंपोजिशन रिएक्शन में क्या होगा, एक पर्टिकुलर कंपाउंड क्या होगा, ब्रेक होगा। जैसे B प्लस सी बना रहा है, सपोज मेरे पास लिखा है KClO3, तो KClO3 break करके क्या बना रहा है, KCl प्लस O2। और डीकंपोजिशन रिएक्शन में अगर मैं चेक करूं क्या ये रिडॉक्स है, तो क्लोरीन यहां पर प्लस फाइव है, ऑक्सीजन माइनस टू है, यहां क्लोरीन माइनस वन और ऑक्सीजन जीरो, तो क्लोरीन का रिडक्शन और ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, तो ये क्या हो गया, डीकंपोजिशन रिएक्शन, सिंपल सी बात है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की बात करेंगे तो इसमें दो होती है, मेटल डिस्प्लेसमेंट और non metal displacement. Metal displacement में क्या होगा, जैसे x प्लस वाई जेड, तो ये क्या बनाएगा, एक्स जेड प्लस वाई, मतलब इसने क्या करा, वाई जेड में से वाई को डिस्प्लेस कर दिया। और ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कुछ इस टाइप की होती है, कैसी, जेड एन की रिएक्शन हो रही है CuSO4 के साथ, तो ये बनाएगा क्या, Z N S O four plus C O plus C U sorry, है ना, Z N plus C U S O four क्या देगा, Z N S O four plus C U. लेकिन उल्टी रिएक्शन पॉसिबल नहीं है कि आप बोलो sir C U plus Z N S O four, तो नॉट पॉसिबल, ठीक है, ध्यान रखना आप। जैसे ये रिएक्शन होगी, और लिख देता हूं मैं, वी टू ओ फाइव की रिएक्शन होगी मान लो आपकी कैल्शियम के साथ, तो ये बनाएगा सी ओ प्लस वेनेडियम, इस टाइप से। तो ये क्या होगा, कैल्शियम ने वेनेडियम ऑक्साइड में से वेनेडियम को क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया, तो ये क्या होगी, metal displacement reaction. Non metal displacement reaction, जैसे मेटल की रिएक्शन आप करा रहे हो, Na की रिएक्शन वाटर के साथ, ध्यान से देखना जरा, तो ये इसमें से नॉन मेटल मतलब हाइड्रोजन को कैसे डिस्प्लेस कर देगा, ये बना देगा NaOH plus H2 इस टाइप की। और बहुत इंपॉर्टेंट नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है कि अगर मैं सपोज रिएक्शन करा रहा हूं Cl2 की रिएक्शन किसके साथ, KBr के साथ, तो ये बनाएगा क्या, Br2 plus KCl। तो क्या हो गया, यहां से ब्रोमीन को डिस्प्लेस कर दिया, तो ये होगी क्या, नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो बहुत सिंपल सी रिएक्शन है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में कुछ एडिशन हो रहा होगा, डिकम्पोजिशन में टूट रहा होगा। डिस्प्लेसमेंट में क्या आ गया, x प्लस वाई जेड में से x Z plus Y, metal भी हो सकता है नॉन मेटल भी हो सकता है, ठीक है, नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं, फोर्थ नंबर की हमारी है डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। इसमें क्या होता है, बहुत बेसिक सी डेफिनेशन है क्या, element, element in one oxidation number is oxidized, is oxidized as well as, as well as reduced, मतलब वो ऑक्सीडाइज भी हो रहा हो और रिड्यूस भी हो रहा हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिस्प्रोपोर्शनेशन। मतलब एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन उसी का क्या हो जाए, रिडक्शन। जैसे कुछ एग्जांपल देखो, X2 की रिएक्शन अगर मैं कराऊं आपके सामने OH माइनस के साथ, अगर मैं कराता हूं कोल्ड एंड डाइल्यूट कंडीशन में, तो ये बनाता है X minus plus XO minus. अगर मैं यही रिएक्शन कराऊं X2 की OH माइनस के साथ हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड मीडियम में, तो अब बनने लगता है X माइनस तो रहता ही है, अब बनता है XO3 minus. तो ये रिएक्शन आपको याद भी करनी है, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में। और यहां पर X क्या होता है, Cl, Br और I, ये तीनों हो सकते हैं। फ्लोरीन नहीं हो सकता यहां पर, क्योंकि फ्लोरीन में दो ही ऑक्सीडेशन स्टेट पॉसिबल है, या तो माइनस वन या जीरो, और डिस्प्रोपोर्शनेशन के लिए तीन ऑक्सीडेशन नंबर होनी चाहिए। कैसे, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं यहां X की ऑक्सीडेशन नंबर लिखूं तो जीरो, यहां X माइनस पर क्या है minus one, X O minus में मुझे इसकी निकालनी तो X minus two is equal to minus one, तो X क्या आ जाएगा प्लस वन। मतलब जीरो से माइनस वन रिडक्शन हो रहा है और जीरो से प्लस वन ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो क्या हो गया डिस्प्रोपोर्शनेशन। तो हमेशा ध्यान रखो डिस्प्रोपोर्शनेशन में तीन डिफरेंट ऑक्सीडेशन नंबर चाहिए तभी डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होगी। सेम देखो यहां पर भी जीरो, यहां minus one, X minus six is equal to minus one, तो यहां क्या आएगा प्लस फाइव आएगा। तो जीरो से माइनस वन रिडक्शन और जीरो से प्लस फाइव ऑक्सीडेशन मतलब डिस्प्रोपोर्शनेशन। जबकि फ्लोरीन में या तो जीरो होती है या माइनस वन होती है, उसके अलावा कोई होती नहीं है। तो यहां पर पॉइंट स्टार लगा के लिखेंगे fluorine F two does not undergo, F two does not undergo disproportionation reaction, ध्यान रखना डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, फ्लोरीन का डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं होता है, और हेलोजन बाकी यहां पर यूज कर सकते हो C L B R I, ठीक है। डिस्प्रपोर्शनेशन में और एग्जांपल में लिख देता हूं, जैसे पहला एग्जांपल ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा एच टू ओ टू का डिस्प्रपोर्शनेशन, ये बनाता है H two O plus O two, यहां माइनस वन, यहां माइनस टू, यहां जीरो। देखो माइनस वन से minus two reduction, minus one से जीरो ऑक्सीडेशन, ये रिएक्शन आपको याद भी करनी है डिस्प्रपोर्शनेशन की। जैसे पी फोर की रिएक्शन अगर मैं कराऊं, ठीक है, बेसिक मीडियम में होती है, तो ये बनाता है P H three plus H two P O two negative, यहां प्लस वन, यहां माइनस थ्री और यहां जीरो। इसी तरीके से एक एसिड वाली रिएक्शन भी याद करनी है आपको। एसिड बेसिक मीडियम में देता है H two negative plus H two O three two negative, ठीक। ऑक्सीडेशन नंबर लिखोगे तो यहां क्या आएगी जीरो, यहां माइनस टू और यहां क्या आएगी प्लस टू। निकाल लेना two x minus six is equal to minus two से, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक रिएक्शन याद रखनी पड़ेंगी आपको, और ये ध्यान रखना फ्लोरीन डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं दिखा सकता। आगे चलते हैं कम्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। कम्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन होता है रिवर्स ऑफ डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। क्या है? Reverse of, reverse of disproportionation reaction. Disproportionation का रिवर्स क्या होता है? कम्प्रपोर्शनेशन। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखूं क्या, I minus plus I O three minus, ठीक है, H plus के साथ ट्रीट कराते हैं तो H two, sorry, I two plus H two O बनता है। चेक करो जरा, डिस्प्रोपोर्शनेशन का रिवर्स है क्या? जैसे ये जीरो है, यहां आयोडीन का निकालोगे प्लस फाइव और यहां माइनस वन। देखो अगर मैं उल्टा पढ़ूंगा, जीरो से माइनस वन, जीरो से प्लस फाइव, तो डिस्प्रोपोर्शनेशन है। तो अगर उल्टा कर दो डिस्प्रोपोर्शनेशन का तो क्या हो जाएगा? कम्प्रपोर्शनेशन। ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सबसे ज्यादा जितनी भी मैंने टाइप ऑफ रिएक्शन लिखाई उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। बहुत ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती हैं ये, और ये डायरेक्ट एग्जाम में भी आती हैं, ठीक है। तो टाइप ऑफ रिएक्शन में बाकी सारी आप नहीं पढ़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, लेकिन डिस्प्रोपोर्शनेशन इनमें से आपको जरूर करनी है। ये डायरेक्ट एग्जाम्पल इसके ध्यान रखने हैं आपको, ठीक है। फटाफट से नोट करो, फिर अपन और कुछ क्वेश्चन करते हैं इसके, लिखो। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और टाइप ऑफ Redox Reaction के क्वेश्चन से पहले एक दो और रिएक्शन बची, इसको भी कवर कर लेते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर रिडॉक्स का मतलब क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अलग होगा और रिड्यूसिंग एजेंट अलग होगा, मतलब दो अलग-अलग स्पीसी होंगी। जैसे एक रिएक्शन से समझ लो, SnCl2 की रिएक्शन हो रही है FeCl3 के साथ, तो FeCl3 FeCl2 बनाता है और SnCl2 बनाता है SnCl4, ठीक है। इस तरीके से बैलेंस करके नहीं लिखा मैंने, ऐसे रिएक्शन लिख दी। अब एक बार बताओ जरा, यहां टिन की ऑक्सीडेशन नंबर क्या है? प्लस टू, यहां टिन की क्या है? प्लस फोर, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन।
इस तरीके से लिख देता हूं, ऐसे लिखा करते थे अपन। तो ये क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। यहां Fe क्या है? प्लस थ्री, यहां क्या है? प्लस टू, तो ये क्या हो रहा है? रिडक्शन। तो दो अलग अलग स्पीसी में एक में ऑक्सीडेशन और एक में रिडक्शन हो रहा है, तो ये इंटरमॉलिक्यूलर है, दो अलग अलग हैं, ठीक है। इंट्रा और इंटर में क्या डिफरेंस है? इंट्रा में क्या होता है, एक ही मॉलिक्यूल में ऑक्सीडेशन होगा और उसी में ही रिडक्शन। जैसे KCl plus O2 है, तो ध्यान से देखना जरा, यहां जो Cl है वो क्या है? प्लस फाइव, यहां Cl minus one, oxygen zero और यहां ऑक्सीजन माइनस टू। पोटेशियम की दोनों जगह प्लस वन प्लस वन है तो लिख नहीं रहे। अब आप देखो एक ही मॉलिक्यूल के अंदर क्या हो रहा है? रिडक्शन, और इसी में क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। मतलब ये इंट्रा रेडॉक्स हो गया। अब थोड़ा ध्यान से समझो, इंट्रामोलिकुलर रेडॉक्स और डिस्प्रोपोर्शनेशन में एक बहुत बारीक सा फर्क है। क्या? इंट्रामोलिकुलर रेडॉक्स में क्या होगा, दो अलग अलग एटम होंगे एक ही मॉलिक्यूल के। फिर सुनो, एक ही मॉलिक्यूल के दो अलग अलग एटम होंगे, एक में ऑक्सीडेशन और एक में रिडक्शन, तो वो इंट्रा रेडॉक्स है। और एक ही मॉलिक्यूल के एक ही एटम में ऑक्सीडेशन या रिडक्शन होगा तो वो डिस्प्रोपोर्शनेशन है। समझ गए बात को? फिर सुन लो, इंट्रा रेडॉक्स और डिस्प्रोपोर्शनेशन में बहुत बारीक सा फर्क है। इंट्रा रेडॉक्स में क्या होगा, एक मॉलिक्यूल के दो अलग अलग एटम। इंटर डिस्प्रोपोर्शनेशन में क्या होगा, एक मॉलिक्यूल का एक ही एटम, उसी में ऑक्सीडेशन और उसी में रिडक्शन, जबकि यहां दो अलग अलग एटम में एक में रिडक्शन तो दूसरे में ऑक्सीडेशन, ये होता है, ठीक है। और इंटर रेडॉक्स में तो दो अलग अलग मॉलिक्यूल या दो अलग अलग स्पीसीज होती हैं। अब अपन कुछ क्वेश्चन करते हैं जिससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी टाइप ऑफ Redox Reaction की। क्वेश्चन पढ़ो, which of the following example does not represent disproportionation reaction? कौन सा डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है? तो मैं सभी के ऑक्सीडेशन नंबर लिख लूं पहले। क्या Mn यहां प्लस फोर है, ऑक्सीजन माइनस टू है, हाइड्रोजन प्लस वन है, Cl minus one है, सबकी लिख देता हूं। यहां प्लस टू है, Cl minus one है, यहां जीरो है, hydrogen plus one, oxygen minus two. अब आप मुझे एक बात बताओ, Mn की ऑक्सीडेशन नंबर चेक करो, Mn plus four से कहां जा रहा है? प्लस टू, मतलब रिडक्शन हो रहा है। ऑक्सीजन माइनस टू है और यहां भी ऑक्सीजन माइनस टू है और यहां ऑक्सीजन कहीं है ही नहीं, बस यही है, माइनस टू है। तो ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन नंबर चेंज नहीं हो रही है। हाइड्रोजन प्लस वन है, यहां भी प्लस वन है, तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बारे में मत सोचो। Cl यहां माइनस वन है, इधर माइनस वन है, लेकिन यहां Cl zero है। कहीं ऐसा हो रहा है क्या कि एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन उसका रिडक्शन नहीं हो रहा ना? यहां Mn plus four से प्लस टू में जा रहा है तो रिडक्शन हो रहा है, और Cl minus one से जीरो में जा रहा है तो ऑक्सीडेशन हो रहा है। एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन और उसी का रिडक्शन नहीं हो रहा है, तो ये डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं है, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर ए बिल्कुल सही है। बाकी के क्यों डिस्प्रोपोर्शनेशन है वो चेक कर लेते हैं, ध्यान से देखना जरा। Hydrogen plus one, oxygen minus one, क्योंकि परऑक्साइड है ये, यहां हाइड्रोजन प्लस वन ऑक्साइड है तो ये माइनस टू, और यहां क्या है जीरो। अब देखना ऑक्सीजन माइनस वन से माइनस टू जा रहा है मतलब रिडक्शन, और माइनस वन से जीरो जा रहा है मतलब ऑक्सीडेशन, मतलब डिस्प्रोपोर्शनेशन, ठीक है। यहां देखना जरा, Cl plus five, potassium plus one, oxygen minus two, K plus one है, यहाँ प्लस सेवन Cl है और ऑक्सीजन माइनस टू, यहाँ के प्लस वन और Cl minus one. Potassium की तो सभी में सेम है तो कोई चेंज नहीं हो रहा। क्लोरीन देखना जरा, प्लस फाइव से plus seven oxidation, plus five से माइनस वन रिडक्शन, मतलब डिस्प्रोपोर्शनेशन। समझ गए आप बात को? अगला देखो, Cl zero, sodium plus one, oxygen minus two, hydrogen plus one, sodium plus one, Cl minus one, ये plus one, Cl plus five और ऑक्सीजन माइनस टू और hydrogen plus one, oxygen minus two. देखना ध्यान से, Cl zero से माइनस वन रिडक्शन और Cl zero से प्लस फाइव ऑक्सीडेशन मतलब डिस्प्रोपोर्शनेशन। तो ये सारी की सारी डिस्प्रोपोर्शनेशन थी। अगला question, which is not a redox reaction, मतलब ऑक्सीडेशन नंबर का चेंज ना हो रहा हो, ऐसा देख लो। Calcium plus two, carbon plus four, oxygen minus two, calcium plus two यहां माइनस टू, यहां प्लस फोर और ये माइनस टू। चेक करो जरा, कैल्शियम प्लस टू है, यहां भी प्लस टू, कोई चेंज नहीं हो रहा। कार्बन यहां भी प्लस फोर, यहां भी प्लस फोर, कोई चेंज नहीं हो रहा। ऑक्सीजन माइनस टू, यहां भी माइनस टू, यहां भी माइनस टू, मतलब कोई चेंज नहीं हो रहा। तो इस क्वेश्चन का आंसर ए बिल्कुल सही है, क्योंकि रिडॉक्स थोड़ी है। ऑक्सीडेशन नंबर का चेंज होता तो रिडॉक्स थी, बाकी के क्यों रिडॉक्स है? ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो रहा होगा, ठीक है। जीरो जीरो, यहां प्लस वन, यहां माइनस टू। देखो हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन और ऑक्सीजन का क्या हो रहा है? रिडक्शन। चलो आगे बढ़ो, सोडियम जीरो, यहां hydrogen plus one, oxygen minus two, यहां ये प्लस वन, ये माइनस टू, ये प्लस वन और ये जीरो। चेक करो, सोडियम जीरो से sodium plus one oxidation, hydrogen plus one से जीरो मतलब रिडक्शन, तो रिडॉक्स है। M N C L three देखो, plus three minus one, plus two minus one और zero. M N plus three से प्लस टू क्या हो रहा है? Reduction. C L minus one से जीरो क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। समझ गया बात को, मतलब रिडॉक्स है। अच्छा, क्या ये डिस्प्रोपोर्शनेशन है? नहीं है। क्यों? एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन उसी का रिडक्शन होना चाहिए था, लेकिन ये इंट्रा रिडॉक्स है। देखो जरा ध्यान से, एक ही कंपाउंड के दो अलग-अलग एलिमेंट में एक का ऑक्सीडेशन एक का रिडक्शन हो रहा है, तो ये रिडॉक्स में कौन सी है? इंट्रा रिडॉक्स है। समझ गए बात को? इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, नोट करो, फिर और क्वेश्चन अपन करेंगे। फटाफट से इसको लिख लो पहले। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन और कर लेते हैं। ध्यान से देखना जरा क्या कह रहे हैं। Which reaction involve neither oxidation nor reduction. Check कर लो जरा ऑक्सीडेशन नंबर से। सीआर का यहां जीरो है, यहां प्लस थ्री है, मतलब ये ऑक्सीडेशन हो रहा है। यहां सीआर क्या आएगा? प्लस सिक्स आएगा, और यहां भी क्या आएगा? प्लस सिक्स, मतलब ना तो ऑक्सीडेशन ना रिडक्शन। क्यों? सीआर का भी प्लस सिक्स और ऑक्सीजन यहां माइनस टू माइनस टू, तो यही इसका आंसर हो गया। बाकी चेक कर लो और क्या है। जीरो से प्लस वन ऑक्सीडेशन, और यहां सल्फर का निकालोगे तो प्लस टू आएगा, two x minus six is equal to minus two से, और यहां निकालोगे तो प्लस टू पॉइंट फाइव आएगा, तो मतलब ऑक्सीडेशन, सीधे सा है। अगला question, K two M N O four C L two से रिएक्शन करके K M N O four K C L बना रहा है, और ये किसका एग्जाम्पल है? देखो यहां क्या है, potassium plus one, M N क्या है plus seven, oxygen minus two, C L zero, potassium plus one, M N plus seven, sorry यहां एम एन प्लस सिक्स आएगा, भाई इसका टू होगा ना, two plus x minus eight, तो प्लस सिक्स आएगा। और यहाँ के क्या है, प्लस वन, यहाँ माइनस वन, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ऑक्सीजन यहाँ माइनस टू, किसका चेंज हो रहा है, के का चेंज नहीं हो रहा, ऑक्सीजन का चेंज नहीं हो रहा, क्लोरीन का जीरो से माइनस वन रिडक्शन और एम एन प्लस सिक्स से प्लस सेवन ऑक्सीडेशन, मतलब दो अलग अलग स्पीसी हैं, तो ये इंटर रिडॉक्स का एग्जांपल है, मतलब Redox Reaction का एग्जांपल है। ये डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं है, ना ही ये रिडक्शन है और ना ही एसिड बेस रिएक्शन हो रही है, न्यूट्रलाइजेशन भी नहीं है, है ना। अगला question, which of the following change represent disproportionation reaction, check करो। Cl zero से क्लोरीन प्लस वन और क्लोरीन माइनस वन। अब मैं सिर्फ वो लिख रहा हूं जिनका चेंज हो रहा है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन का चेंज नहीं हो रहा। तो देखो जरा, Cl zero से प्लस वन ऑक्सीडेशन और जीरो से माइनस वन रिडक्शन, मतलब ये डिस्प्रोपोर्शनेशन का एग्जांपल है, मतलब ए वाला डिस्प्रोपोर्शनेशन का एग्जांपल है। Cu2O में देखो जरा प्लस वन आएगा, क्यों, two x minus two is equal to zero. यहां Cu zero और यहां Cu क्या, प्लस टू, तो प्लस वन से जीरो रिडक्शन और प्लस वन से प्लस टू ऑक्सीडेशन, मतलब ये भी डिस्प्रोपोर्शनेशन का एग्जांपल का आंसर है। H C U C L two, check करना जरा, Cu यहां क्या है, प्लस वन, भाई one plus x minus two से निकालोगे, यहां जीरो और यहां क्या है, प्लस टू, बाकियों का चेंज नहीं हो रहा है, तो प्लस वन से जीरो रिडक्शन और प्लस वन से प्लस टू ऑक्सीडेशन, इसका मतलब ये भी डिस्प्रोपोर्शनेशन, मतलब ऑल ऑफ these इसका आंसर है, तीनों ही सही है, है ना। अगला देखो, which species do not show disproportionation and why, देखना जरा ध्यान से, Cl plus one है, यहां Cl क्या है, प्लस थ्री आएगा, और यहां Cl plus five आएगा, यहां Cl plus seven आएगा। आप ध्यान से सुनना, अगर कोई पर्टिकुलर एलिमेंट अपनी हाईएस्ट या लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होता तो वो डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं करेगा। क्या बोला मैंने, अगर कोई एलिमेंट अपनी हाईएस्ट या लोएस्ट में होगा तो डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं करेगा। क्यों? अगर वो ऑलरेडी हाईएस्ट में है तो डिस्प्रोपोर्शनेशन करने के लिए उसको ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों करना पड़ेगा। अगर वो पहले से ही हाईएस्ट है तो वो उसके ऊपर नहीं जा पाएगा, इसका मतलब उसका ऑक्सीडेशन पॉसिबल नहीं है, मतलब डिस्प्रोपोर्शनेशन कभी नहीं करेगा। तो इन सभी में जो आंसर है वो क्या है, ClO4 negative है, इसका आंसर है। ये डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं करेगा। रीजन पूछा है भाई ऐसा क्यों हो रहा है, तो आप बोलोगे Cl is present in highest, highest oxidation number, इस वजह से ऐसा है। अगर कभी मान लो लोएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर में कोई एलिमेंट होता तो उससे नीचे थोड़ी आ पाता, तो तो डिस्प्रोपोर्शनेशन थोड़ी होती। भाई अगर कोई लोएस्ट में ही है तो उससे नीचे नहीं आ पाएगा, मतलब खुद का रिडक्शन कर ही नहीं सकता। जबकि डिस्प्रोपोर्शनेशन में दोनों साइमल्टेनियसली होते हैं, ऑक्सीडेशन भी उसी एलिमेंट का, रिडक्शन भी उसी एलिमेंट का। बाकियों की मैं रिएक्शन लिख देता हूं, याद कर लेना। ClO माइनस डिस्प्रोपोर्शनेशन करके Cl माइनस और ClO3 माइनस बनाता है। ClO2 माइनस भी सेम यही काम करता है, क्या डिस्प्रोपोर्शनेशन करके यही बनाता है। और ClO3 माइनस ये डिस्प्रोपोर्शनेशन करके Cl minus plus ClO4 minus बनाता है, ठीक है। अगर आप चाहो तो रिएक्शन याद करना, ये होती है। बाकी आपको क्वेश्चन का आंसर करना था तो ये वाला आएगा, ठीक है। फटाफट से नोट करो, फिर और क्वेश्चन करते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं, तो ये टाइप ऑफ रिएक्शन वाला अपना कवर हो जाएगा टॉपिक, फिर बैलेंसिंग सीखेंगे। Identify the type of reaction बताना है, बताओ जरा। N2 plus O2 से क्या बन रहा है? 2NO, मतलब N2O2 combine होकर NO बना रहा है, मतलब सिंपल सा है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, बहुत सिंपल है, कॉम्बिनेशन है। अगला बताओ जरा, PbNO3 whole twice टूट रहा है किसमें? PbO, NO2 और O2 में, मतलब डिकम्पोजिशन हो गई है, तो डीकम्पोजिशन रिएक्शन। अगला बोलो, NaH plus water क्या बना रहा है? NaOH plus H2, तो ये हो गई non metal displacement, H2 displace हो रहा है, नॉन मेटल डिस्प्लेसमेंट। बहुत सिंपल सिंपल है, बस आपको एग्जांपल्स पता होने चाहिए। NO2 2H minus से क्या बना रहा है? NO2 minus और NO3 minus, देखना यहां प्लस फोर है, यहां क्या आएगी x minus four is equal to minus one, मतलब प्लस थ्री, और यहां x minus six is equal to minus one, plus five. तो फोर से थ्री रिडक्शन, फोर से फाइव ऑक्सीडेशन, मतलब डिस्प्रपोर्शनेशन है, ये डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन हो गई है। अगला देखो, Cl2 plus two K I, बताया था मैंने हेलोजेंस में डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, non metal displacement, non metal displacement, बहुत सिंपल है। अगला देखो जरा, NaH break हो रहा है Na plus H2 में, मतलब डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन। अगला देखो, Mg क्या कर रहा है? TiCl4 में से Ti को डिस्प्लेस कर रहा है, मतलब मेटल डिस्प्लेसमेंट, मेटल डिस्प्लेसमेंट। अगला देखो, CH4O2 में कंबाइन होके क्या बना रहा है? CO2 plus H2, मतलब कॉम्बिनेशन। तो इस तरीके से एग्जांपल होते हैं जो आप आसानी से कर सकते हो। ये कंबशन रिएक्शन भी होती है, ठीक है। तो ये था अपना पूरा का पूरा टॉपिक टाइप ऑफ रिएक्शन का। फटाफट से नोट करो। अब हम सीखेंगे बैलेंसिंग। बैलेंसिंग वैसे दो अलग-अलग तरीके से होती है, आयन इलेक्ट्रॉन वाली और एक होती है आपकी ऑक्सीडेशन नंबर वाली। तो मैं आपको ऑक्सीडेशन नंबर से बैलेंस करना सिखाऊंगा एसिडिक और बेसिक मीडियम में, ताकि आप समझ जाओ कि रिएक्शन में बैलेंसिंग कैसे होती है, ठीक है। ऑक्सीडेशन रिडक्शन मेथड सबसे इजी होता है और आसान भी होता है, आपको आयन इलेक्ट्रॉन सीखने की जरूरत नहीं है फिर, है ना। फटाफट से नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं, बैलेंसिंग सीख लेते हैं। मैं आपको ऑक्सीडेशन नंबर वाले मेथड से सिखाऊंगा बैलेंसिंग, और इसमें हम दो मीडियम में सीखते हैं, एसिडिक मीडियम और एक बेसिक मीडियम। पहले हम एसिडिक मीडियम कवर करेंगे। बैलेंसिंग का एक मेथड और होता है आयन इलेक्ट्रॉन मेथड, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लास्ट में मैं एक क्वेश्चन आयन इलेक्ट्रॉन का भी आपको करवा दूंगा, ठीक है, उसका भी थोड़ा बहुत आइडिया लेके जाओ। चलो ध्यान से देखना जरा, ये मैंने यहाँ स्टेप्स लिख रखे हैं, इन्हीं स्टेप्स को हम फॉलो करेंगे और यहाँ अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्या स्टेप है, सबसे पहला पढ़ो, आराम आराम से सीखेंगे, ठीक है। Find oxidation number of atom. अब ये किस एटम की निकालनी है, जिसमें चेंज हो रहा है उसकी निकालो। जैसे यहां कॉपर क्या है, जीरो, और यहां कॉपर की क्या है, प्लस टू, इसकी चेंज हो रही तो इसकी लिख ली। यहां नाइट्रोजन क्या है, प्लस फाइव, निकाल लोगे आप x minus six is equal to minus one, यहां x minus four is equal to zero, plus four. Oxygen की तो यहां माइनस टू, यहां माइनस टू, तो उसकी नहीं लिखना। तो पहला पॉइंट क्लियर हुआ क्या, find oxidation number of atom, वो एटम की लिखो जिसकी ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो रही है, पहला पॉइंट। दूसरा, बैलेंस द एटम्स, कौन से एटम? जिनमें, जिनकी आपने ऑक्सीडेशन नंबर लिखी है, जिनकी आपने ऑक्सीडेशन नंबर लिखी है वो बैलेंस कर लो। यहां कितने कॉपर हैं? एक ही है। यहां कितने कॉपर हैं? एक है, चलो ठीक है। नाइट्रोजन यहां एक है, यहां भी एक है, तो कोई टेंशन नहीं, बैलेंस ऑलरेडी है। कभी अगर नहीं होगा तो हम करेंगे, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन समझ गए, टू समझ गए। बैलेंस द एटम मतलब कौन से एटम बैलेंस करने हैं, जो आपने पहले पॉइंट में जिनकी ऑक्सीडेशन नंबर लिखी है। आगे बढ़े, चलो third, find the change in oxidation number. अब चेंज निकालो जरा, कितना आ रहा है देखो, जीरो से प्लस टू, दो का चेंज इनटू कितने एटम, यहां पर देखना लेफ्ट साइड कितने एटम, एक, तो नेट चेंज दो का। समझ गए? फिर से सुनो, जीरो से प्लस टू, दो का चेंज, एक कॉपर था, एक से मल्टीप्लाई दो का चेंज। आगे बढ़ो, प्लस फाइव से प्लस फोर, कितने का चेंज, एक का, कितने नाइट्रोजन यहां लेफ्ट साइड, एक, तो नेट चेंज कितने का, एक का। तो नाइट्रोजन वाले टर्म में एक का चेंज, कॉपर वाले टर्म में दो का चेंज। क्लियर यहां तक? ये पॉइंट हो गया। चौथा, cross multiply with the changes. इसका मतलब क्या है, जो आपने चेंज निकाले वो क्या है, दो और एक। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, NO3 minus और NO2, मतलब ये नाइट्रोजन वाले टर्म है, इसमें एक का चेंज है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कॉपर वाले टर्म में करेंगे। कॉपर वाले टर्म में दो का चेंज है तो क्रॉस मल्टीप्लाई नाइट्रोजन वाले में करेंगे, तो ऐसा दिखेगा, Cu plus two NO3 minus gives Cu2 plus plus two NO2। इससे क्या होगा, इससे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा बाकी एलिमेंट बैलेंस हो जाएंगे। अभी तो चलो यहां हाइड्रोजन नहीं है, लेकिन कभी होता तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के अलावा, मतलब जिनमें आपने चेंज निकाला वो एटम बैलेंस है और चार्ज भी ऑलरेडी बैलेंस है। अब देखना जरा ध्यान से, इसके बाद समझना। In order to balance oxygen atoms add water molecules to the oxygen deficient side. तो जरा मुझे एक बात बताओ, यहां कितने oxygen, three into two six O atoms, छह ऑक्सीजन एटम, यहां कितने, चार ओ एटम्स। किधर ऑक्सीजन कम है और कितने, राइट साइड ऑक्सीजन कम है और दो कम है, तो दो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए दो वाटर ऐड करेंगे तो ऑक्सीजन बैलेंस हो गए। तो ये वाला पॉइंट हो गया। आगे देखो, then balance H atoms by adding H plus ion to the hydrogen deficient side. अब यहां कितने हाइड्रोजन हो गए, फोर एच एटम्स इस तरफ, और इधर कितने हैं, जीरो Zero H atoms. किधर हाइड्रोजन कम है और कितने? इधर कम है कितने? चार। तो यहाँ ऐड कर देंगे हम फोर एच प्लस, हो गया काम, हो गई बैलेंस। देखो net balance reaction is Cu plus two N O three negative plus four H plus gives Cu two plus plus two NO two plus two H two O is the balance reaction. समझ गए बात को? बहुत आराम से ये सारी चीजें लिखो और क्वेश्चन को एक बार फिर देखो। मैं अगला क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूं, पहले आप ये नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन से और समझो। चलो स्टार्ट करो। ऑक्सीडेशन नंबर लिख लो जिसमें चेंज हो रहा है, प्लस सेवन, यहां चमकता हुआ दिख ही रहा है, प्लस टू, यहां प्लस टू और यहां प्लस थ्री। पहला पॉइंट हो गया। बैलेंस द एटम्स, जिसमें आपने चेंज निकाला, जिसमें आपने ऑक्सीडेशन नंबर निकाला। एम एन एक है, यहां एक है, एफ ई एक है, यहां एक है, कोई दिक्कत नहीं। Third, find the change in oxidation number. सात से दो, पांच का चेंज इंटू एक एम एन, नेट चेंज पांच का। दो से तीन, एक का चेंज, एक आयरन एटम, नेट चेंज एक का। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, एफ ई वाले में एक का चेंज है तो एक का मल्टीप्लाई एम एन में होगा, एम एन वालों में फाइव का चेंज है तो फाइव का मल्टीप्लाई एफ ई वालों में होगा। देखो तो ऐसा दिखेगा, M N O four negative plus five F E two positive gives M N two positive plus five F E three positive. सही बात। यहां कितने ऑक्सीजन एटम? चार। यहां कितने? जीरो। तो यहां चार ऑक्सीजन एटम हैं तो यहां चार वाटर लिख दूं। अब यहां कितने हाइड्रोजन? एट। यहां कितने? जीरो। तो चार के double eight H plus add करने पड़ेंगे भाई। जितने वाटर ऐड करोगे इसके डबल ही करो, क्यों? यहां पर आठ एच है तो यहां आठ बनाने। तो नेट बैलेंस रिएक्शन क्या हो गई? M N O four minus plus five F E two plus plus eight H plus gives M N two plus plus five F E three plus plus चार वाटर। नेट बैलेंस रिएक्शन। समझ गए बात को? फटाफट से नोट करो, फिर एक क्वेश्चन और कराता हूं मैं, लिख लो इसे। चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन से और समझ लेते हैं। समझ लो भाई, आराम से क्वेश्चन समझो, आराम से समझ के आपको ये अप्लाई करना पड़ेगा एग्जाम में अगर आया तो। बाकी मैं आपको बैलेंसिंग से क्वेश्चन वाले जो आते हैं उसकी ट्रिक भी बता दूंगा, लेकिन बैलेंसिंग आपको आनी चाहिए। चलो स्टार्ट करते हैं। बताओ जरा, सीआर का यहां क्या आएगा? प्लस सिक्स, कार्बन यहां प्लस थ्री, वही two x minus six is equal to minus two से निकाल लोगे। यहां two x minus fourteen is equal to minus two से निकाल लोगे। यहां तो चमकता हुआ प्लस थ्री, और यहां निकालोगे x minus four is equal to zero plus four.
फाइंड ऑक्सीडेशन नंबर, ये हो गया। बैलेंस द एटम्स, अब ध्यान देना जरा, मैंने सीआर की ऑक्सीडेशन नंबर लिखी और कार्बन की लिखी, तो मुझे सीआर और कार्बन बैलेंस करना है। सीआर यहाँ कितने हैं? दो, तो यहाँ मैं दो सीआर लगा दूँ। यहाँ कार्बन कितने हैं? दो, तो मैं यहाँ दो कार्बन लगा दूँ। अभी इससे पहले एग्जांपल्स में ऑलरेडी बैलेंस थे ये, अब नहीं है, तो ये सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट आ गया यहाँ पर, बैलेंस द एटम, जिसमें आपने ऑक्सीडेशन नंबर निकाली। Third point, find the change, change निकाल लेते हैं अब कैसे। सिक्स से थ्री कितने का चेंज? तीन का। कितने सीआर हैं यहाँ? दो, तो नेट चेंज छह का। प्लस थ्री से प्लस फोर कितने का चेंज? एक का। यहाँ कितने कार्बन? दो, तो नेट चेंज दो का। अब थोड़ी सी बात ध्यान देने वाली यहाँ पर यह है, इसमें दो का चेंज, इसमें छह का चेंज, आप चेंज को काट भी सकते हो। कैसे? कितने से डिवाइड कर सकते हो? दो से, दोनों में। इसमें दो से डिवाइड करोगे तो एक का चेंज, इसमें दो से डिवाइड करोगे तो तीन का चेंज। तो एक का चेंज और तीन का चेंज ऐसे भी लिख सकते हो, या आपकी इच्छा है नहीं सर हम नहीं करेंगे, हम नहीं काटेंगे, मत काटो, एंड में काट देना। फाइनल रिएक्शन जब आएगी आपके पास तो उसमें डिवाइड करना पड़ेगा फिर आपको। तो अगर मैं नहीं काट रहा हूँ, ठीक है, यहाँ दो का यहाँ छह का नहीं काट रहा हूँ मैं और आगे बढ़ रहा हूँ। अगर आपको काटना है तो यहाँ एक का चेंज, यहाँ तीन का चेंज, फिर आप उस तरीके से भी आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। मैं नहीं काट रहा हूँ, दो का चेंज, छह का चेंज, तो छह का मल्टीप्लाई कार्बन वाले टर्म में करोगे और दो का मल्टीप्लाई सीआर वाले टर्म में करोगे। तो ध्यान से देखना, दो का मल्टीप्लाई सीआर वाले टर्म में करेंगे two C R two O seven, और छह का चेंज इसमें है तो छह का मल्टीप्लाई कार्बन वाले टर्म में six C two O four two negative gives, इसमें कितने, दो से मल्टीप्लाई, दो पहले ही है तो चार हो जाएगा ये, और प्लस ट्वेल्व सी ओ टू। अब आप डिवाइड कर लो, मान लो अभी भी इच्छा नहीं है, नहीं करेंगे, मत करो, कोई बात नहीं। सेवन इंटू टू कितने ऑक्सीजन, फोर्टीन, सही है, और सिक्स इंटू फोर कितने, ट्वेंटी फोर, तो नेट ऑक्सीजन कितने आ गए, फोर्टीन ऑक्सीजन और ट्वेंटी फोर कितने हो गए, चार और चार आठ और दो और एक तीन, थर्टी एट ऑक्सीजन एटम हो गए इधर, सही है। यहाँ कितने हैं, ट्वेंटी फोर ऑक्सीजन एटम है। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ थर्टी एट है, यहाँ ट्वेंटी फोर है, तो किधर कम है और कितने, थर्टी एट में से ट्वेंटी फोर माइनस कर दो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, नहीं ट्वेल्व नहीं, फोर्टीन आ जाएगा भाई। थर्टी एट और ट्वेंटी फोर माइनस करोगे ना थर्टी एट में से, तो भाई इसमें फोर्टीन ऐड करो तो ये आ जाएगा, है ना। मतलब फोर्टीन ऑक्सीजन कम है, किधर, इधर। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ फोर्टीन एच टू ओ जोड़ दूँगा, और फोर्टीन एच टू ओ जोड़ने का मतलब है इस तरफ क्या करूँगा मैं, फोर्टीन के डबल ट्वेंटी एट एच plus जोड़ दूँगा, हो गई बैलेंस।
अब आप टू से डिवाइड कर लो, करो डिवाइड, तो टू से डिवाइड करके फाइनल लिखोगे भाई, टू से डिवाइड करना पड़ेगा ना आपको फाइनल, क्योंकि फाइनल जब हम लिखते हैं ना तो सिंपलेस्ट इक्वेशन लिखते हैं, मतलब जब डिवाइड हो रहा तो कर दो। तो अब आप टू से डिवाइड करके लिख दो, फाइनल आंसर आ जाएगा क्या, C R two O seven two negative plus two से डिवाइड किया तो तीन, C two O four two negative, यहां टू से डिवाइड करो तो फोर्टीन एच प्लस, समझ गए बात को। अब टू से डिवाइड करो two C R plus three plus two से डिवाइड करो six C O two plus two से डिवाइड करो सेवन एच टू ओ। ये आ गई आपकी नेट बैलेंस रिएक्शन, ठीक है। आपने आप, अगर चेंज को यहां नहीं काटा कोई दिक्कत नहीं, आपने इस वाले इक्वेशन में नहीं काटा कोई दिक्कत नहीं, जब फाइनल आंसर आ गया तो उसमें आपको काट के लिखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं, समझ जाओगे आप आराम से, कई सारे तो अपन ने कर लिए, एक फाइनल क्वेश्चन करके एसिडिक मीडियम खत्म करते हैं, फिर बेसिक पे चलेंगे। नोट कर लो इसे। चलो आगे बढ़ते हैं, एक लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं एसिडिक मीडियम का, फिर बेसिक में सीखेंगे। चलो बताओ, सीआर की ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सिक्स, अब तो निकालना सीख गए। इसकी क्या आएगी, एसओ थ्री टू माइनस में थ्री टू जा सिक्स ये हो गया, दो ये चार बचेगा, यहाँ एट में से दो गया सिक्स बचेगा, ठीक है, ये आप निकाल लेते हो प्लस थ्री। अब देखना जरा ध्यान से, छह से तीन ये एक चेंज हो रहा है और चार से छह एक चेंज हो रहा है, मतलब मैंने क्या निकाला अभी, ऑक्सीडेशन नंबर निकाला एटम का जिनका चेंज हो रहा है। बैलेंस द एटम्स, जिसमें चेंज देख रहे हो, इधर दो सी आर है, इधर एक ही है, दो कर दो, यहां सल्फर एक है, यहां सल्फर एक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आप क्या करोगे, चेंज निकालो, छह से तीन, तीन का चेंज, दो सी आर, छह का चेंज, सही, चार से छह, दो का चेंज, एक सल्फर, दो का चेंज, इधर दो इधर छह, काटना है क्या? पिछले क्वेश्चन में मैंने बिना काटे समझाया था, इसमें काट के समझा देता हूं। अगर मैं चेंज को कैंसिल करता हूं तो अगर ये दो का ये छह का चेंज है तो मैं इधर तीन का और इधर एक का चेंज लिख सकता हूं। भाई मैंने टू से डिवाइड कर दिया, तो इसमें भी आप क्या करो, टू से डिवाइड कर दो और इसमें भी आप टू से डिवाइड करके लिख लो। तो यहां एक का और यहां तीन का चेंज है, तो आप वन का मल्टीप्लाई, वन का चेंज इनमें है तो मल्टीप्लाई इनमें होगा, और थ्री का चेंज इनमें है तो मल्टीप्लाई इसमें होगा। ध्यान से देखना जरा, C R two O seven इसमें वन का मल्टीप्लाई कर दिया और थ्री का मल्टीप्लाई इसमें कर दिया सल्फर वाले टर्म में, ठीक है। तो अब आपको ऐसा दिखेगा, चेंज मैंने काट के फिर मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। अब आपको ऐसा दिखेगा, देख लो एक बार, इसमें दो का इसमें छह का चेंज था, टू से डिवाइड कर दो, इसमें एक का और इसमें तीन का चेंज, तीन का मल्टीप्लाई सल्फर वाले टर्म में, सल्फर वाले टर्म में, और वन का मल्टीप्लाई सी आर वाले टर्म में कर दिया। अब ऑक्सीजन बता दो, यहां सेवन ओ एटम्स और यहां plus nine O atoms, total कितने हो गए, सिक्सटीन।
ओ एटम्स, यहां कितने हैं? 12 ओ एटम्स। किधर ऑक्सीजन कम है और कितने? इधर 4 कम है, तो 4 वाटर और इसके डबल 8 एच प्लस इधर हो गया, आंसर आ गया। देखो तो net balance reaction is C R two O seven two negative plus तीन S O three two negative plus आठ H plus gives three S O four two minus plus two C R three plus plus four H two O. समझ गए बात को? क्लियर? इस तरीके से क्वेश्चन करते हैं बैलेंसिंग के, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने की ट्रिक बताऊंगा, चिंता मत करो, बताऊंगा। अभी मैंने बैलेंसिंग आपको डिटेल में सिखा दी है। अब अपन बेसिक मीडियम में चलें, फटाफट से इसको नोट करो, फिर बेसिक में आओ। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और बेसिक मीडियम में समझते हैं। स्टेप्स बहुत सारे सेम है, बस लास्ट में थोड़ा चेंज है, तो दो तीन क्वेश्चन में आप ये समझ जाओगे। देखना ध्यान से। पहला क्या है? फाइंड ऑक्सीडेशन नंबर। पहला step same to same acidic medium जैसा, plus seven minus one plus five और प्लस फोर। दूसरा बैलेंस द एटम, यहां एक एम एन, यहां एक एम एन, यहां एक आयोडीन, यहां एक आयोडीन, कोई दिक्कत नहीं, बैलेंस है। Find the change in oxidation number, 7 से 4, 3 का चेंज, एक एम एन, 3 का चेंज। माइनस वन से प्लस फाइव कितने का? 6 का चेंज, एक आयोडीन, 6 का चेंज। अब इसमें 3 का और उसमें 6 का, तो चेंज से डिवाइड कर लो, डिवाइडेड बाई 3 और यहां डिवाइडेड बाई 3, तो ये 2 का और ये 1 का चेंज। 1 का चेंज किसमें? एम एन वाले टर्म में, तो मल्टीप्लाई इनमें करना है, और 2 का चेंज आयोडीन वाले में, तो मल्टीप्लाई इनमें करना है, ठीक है। देखो मैं क्या लिख रहा हूं, तो 2 का चेंज आयोडीन वाले में था, 2 का मल्टीप्लाई एमएन वाले में था, two M N O four negative plus इसमें 1 का चेंज का मल्टीप्लाई करना है आई माइनस, इसमें भी 1 का मल्टीप्लाई आई ओ थ्री माइनस, और इधर two M N O two. बस अब यहां से कहानी अलग हो जाती है, एसिडिक मीडियम तक और बेसिक मीडियम तक ये सेम टू सेम था। अब पॉइंट नंबर 5 और 6 चेंज हो गए क्या? यहां कितने ऑक्सीजन? 4 का डबल, 8 ऑक्सीजन एटम्स। यहां कितने? 2 और 2 4 और 3 7 ऑक्सीजन एटम्स। अब क्या करना है, यहां क्या करना है, जिधर ऑक्सीजन ज्यादा उधर आपको वाटर ऐड करने हैं। देखो वहां पर ऑक्सीजन रिच साइड आ गया, तो किधर ऑक्सीजन ज्यादा, इधर कितने, एक, तो एक वाटर ऐड कर दिया और यहां 2 हाइड्रोजन हो गए, तो OH माइनस दूसरी तरफ ऐड करेंगे इसके डबल, तभी हाइड्रोजन बैलेंस होंगे, तो टू OH नेगेटिव बैलेंस हो गया। नेट बैलेंस रिएक्शन क्या बनेगी, two M N O four negative plus I negative plus water gives I O three negative plus two M N O two plus two O H minus. हो गया बैलेंस। समझ गए बात को? बस लास्ट के 2 स्टेप अलग है, बाकी सेम टू सेम है, ठीक है। मैं एक क्वेश्चन और करके बता रहा हूं, इससे थोड़ा और अच्छा लेते हैं क्वेश्चन, ठीक है, नोट करो इसे।
चलो आगे बढ़ते हैं, ये थोड़ा सा और अच्छा क्वेश्चन है बेसिक मीडियम में बैलेंस करने का। ध्यान से देखना जरा, पहला काम आपको पता ही है, zero plus five plus two और माइनस थ्री, ऑक्सीडेशन नंबर हो गई। चेंज देखो जरा, जीरो से दो, दो का चेंज, एक जेड एन, दो का चेंज, पाँच से माइनस तीन, आठ का चेंज, एक नाइट्रोजन, आठ का चेंज। सही है, एटम पहले से बैलेंस है जिसमें हम ऑक्सीडेशन नंबर चेंज देख रहे हैं। यहाँ डिवाइड कर दो किससे, दो से, तो एक का चेंज, यहाँ डिवाइड कर दो दो से तो चार का चेंज। तो एक का मल्टीप्लाई नाइट्रोजन वाले टर्म में और चार का मल्टीप्लाई जेड एन वाले टर्म में, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है तो चार का मल्टीप्लाई जेड एन वाले टर्म में और एक का मल्टीप्लाई नाइट्रोजन वाले टर्म में, तो कुछ ऐसा ऐसा दिखेगा। कैसा कैसा, ऐसा ऐसा, सही बात है। अब देखना जरा ध्यान से, यहाँ कितने ऑक्सीजन है, तीन ओ एटम्स, यहाँ कितने हैं, जीरो ओ एटम्स। किधर ऐड करूँ, किधर ऐड करूँ, इधर कितने, यहाँ तीन, यहाँ जीरो, तो जितने यहाँ पर ज्यादा उतने ही, तो तीन वाटर, तीन वाटर का डबल छह ओ एच माइनस इधर ऐड कर दिए। अब ध्यान देना जरा, अगर मैं आपसे बोलूं कि जो नेट बैलेंस रिएक्शन है क्या वो ये है, तो आपका जवाब होगा नहीं सर। क्यों बोलोगे आप नहीं सर? क्योंकि आप देखो हाइड्रोजन बैलेंस नहीं है। ध्यान से देख लो, यूजुअली होता क्या था, यहाँ तक करने से वाटर और OH माइनस ऐड करने से बैलेंसिंग हमारी हो जाती थी, यही होता था ना। अब क्या हो गया यहाँ, यहाँ क्वेश्चन में ऑलरेडी हाइड्रोजन था, सही है ना, तो यहाँ हाइड्रोजन ज्यादा आ रहे हैं चार, देख लो आप चेक कर लो, चार जेड एन, चार जेड एन, एक एन, एक नाइट्रोजन, तीन ऑक्सीजन और तीन छह ऑक्सीजन, यहाँ छह ऑक्सीजन, छह हाइड्रोजन, छह और चार दस हाइड्रोजन। अब क्या हुआ, अब तो फंस गए। अब थोड़ी सी एक चीज और आगे सीखनी है आपको, क्या, हाइड्रोजन इधर ज्यादा आ रहे हैं ना चार, तो जितने हाइड्रोजन ज्यादा आ रहे हैं उतने ही आप H plus add कर दो, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, इधर कितने, चार हाइड्रोजन और छह दस हाइड्रोजन, यहाँ कितने हैं छह हाइड्रोजन, तो चार H plus मैं यहाँ पर ऐड कर दूँ, सही है, हो गई बैलेंस। लेकिन अब आप बोलोगे सर OH माइनस को दिखने से तो हमें पता चल जाता बेसिक है, लेकिन यहाँ H plus भी दिख रहा है तो हम ये भी बोल सकते हैं कि अरे ये तो एसिडिक भी लग रहा है। तो इसको क्या करना है, आपको हटाना है। कैसे हटेगा, H plus में OH माइनस डाल दो, वाटर बन जाएगा। तो अगर मुझे चार H plus हटाने हैं तो चार OH माइनस डालने पड़ेंगे, और अगर इधर चार ऐड करोगे तो इधर भी तो चार ऐड करने पड़ेंगे ताकि बैलेंसिंग की बैलेंसिंग रहे। फिर से सुन लो जरा वो वाली बात, जब मैंने वाटर और OH माइनस ऐड किया तो उस टाइम पे मेरी रिएक्शन बैलेंस नहीं थी। क्यों नहीं थी? चार हाइड्रोजन एक्स्ट्रा मेरे पास आ रहे थे। इन चार हाइड्रोजन को न्यूट्रलाइज करने के लिए चार H plus add किए। अब जैसे ही मैंने चार H plus add किए तो आप इधर देखोगे तो OH माइनस दिखेगा, इधर H plus, तो आप बोलोगे सर ये बेसिक है कि एसिडिक है, फंस गए ना। तो हमें इसको बेसिक दिखाने के लिए OH माइनस दिखाना है। इसका मतलब चार H plus को न्यूट्रलाइज कराना है। कैसे कराओगे? चार OH माइनस इधर डालो तो इधर भी तो डालो चार OH माइनस, तभी तो बराबरी रहेगी, बैलेंसिंग ही सीख रहे हैं ना अपन। अब ये चार H plus चार OH माइनस चार वाटर बन गए और तीन ये हैं, मतलब सात वाटर बन गए। मतलब इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं क्या, चार वाटर और तीन पहले थे तो सात हो गए। अब आपकी नेट बैलेंस हो गई चार Z N NO three minus कितने वाटर, सात वाटर, चार Z N two plus plus N H four plus plus दस ओ एच माइनस। अब आपकी नेट बैलेंस रिएक्शन ये आई। समझ गए बात को? तो कभी भी अगर हाइड्रोजन कम लगे तो H plus डाल के उसको बैलेंस कर लेंगे। अगर इसी क्वेश्चन में मीडियम बेसिक ना हो के एसिडिक होता तो हम फोर एच प्लस को दिखाते, फिर OH माइनस को न्यूट्रलाइज कराते। समझ गए बात को? इस टाइप से होता है। तो ये कहानी हो गई बेसिक मीडियम में। बस आपको ये दो लास्ट स्टेप ध्यान रखना अलग से हैं, और कभी अगर हाइड्रोजन ज्यादा आए तो जो अभी मैंने सिखाया वैसे करना है आपको। समझ गए बात? अब हम चलेंगे डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन की बैलेंसिंग सीखने। यूजुअली डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन जो है वो बेसिक मीडियम में होती है, तो हम सीखेंगे डिस्प्रपोर्शनेशन इन बेसिक मीडियम। ठीक है, पहले इसको नोट कर लो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन के बारे में बात कर रहे हैं बेसिक मीडियम में। दो क्वेश्चन अपन यहां पर कर लेंगे तो काम हो जाएगा आपका। ठीक है, बेसिक मीडियम मतलब यही वाले स्टेप फॉलो करने हैं, बस स्टार्टिंग का स्टेप अलग है। क्या आपको एक रिएक्टेंट से दो प्रोडक्ट दे रखे होंगे तो आप इसको अपनी तरफ से ऐड कर लो एक और, ताकि हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करने में आसानी रहे। क्या करना है, कभी भी डिस्प्रपोर्शनेशन की बैलेंसिंग का क्वेश्चन देखो तो आपको अपनी तरफ से एक ही ऐड कर लेना, बाद में सब चीज बैलेंस हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने अपनी तरफ से इसको ऐड किया। अब यही स्टेप फॉलो करने, क्या, जीरो जीरो माइनस वन और प्लस फाइव। देखो जरा, फाइंड द ऑक्सीडेशन नंबर हो गया। सेकंड बैलेंस द एटम, यहां कितने एटम है, दो सी एल, तो यहां दो कर लो, यहां दो सी एल तो यहां दो कर लो, सही। अब चेंज निकाल लो, जीरो से माइनस वन, एक का चेंज, दो क्लोरीन, दो का चेंज, सही है, चलो ठीक। जीरो से प्लस फाइव कितने का चेंज, पांच का चेंज, दो क्लोरीन, दस का चेंज। यहां चेंज कितने का, दो का, और यहां दस का, तो दो से डिवाइड कर लो, एक का चेंज और यहां दो से डिवाइड कर लो तो पांच का चेंज। तो एक का चेंज किसमें, इन दोनों में, और पांच का चेंज किसमें, इन दोनों में। तो अगर एक का चेंज इन दोनों में है तो पांच का मल्टीप्लाई किसमें होगा, इसमें और इसमें, और एक का मल्टीप्लाई इन दोनों में। ध्यान से देखना जरा, पांच का मल्टीप्लाई कर दिया मैंने इसमें, इसमें एक का चेंज था तो एक का मल्टीप्लाई किसमें, इन दोनों में, और पांच का मल्टीप्लाई किसमें, इसमें और इसमें। ठीक है, तो यहां पांच करो, इसमें ध्यान से सुनो, इसमें और इसमें कितने का चेंज है? पांच का, तो पांच का मल्टीप्लाई किसमें होगा? इसमें और इसमें, तो पांच ही हो गए। और इधर पांच का मल्टीप्लाई तो दस सी एल माइनस, और एक का मल्टीप्लाई तो दो C L O three minus, ठीक है। अब यहां पर जो मैंने लिखा है ये पांच और एक, तो अब ऐड कर दो इनको, छह सी एल टू से दस सी एल माइनस और दो C L O three minus. आराम से देखते जाओ क्या करा, पहले शुरू से बता रहा हूं, पहले मैंने क्या करा, एक रिएक्टेंट था तो उसको दो कर लिए, फिर मैंने ऑक्सीडेशन नंबर निकाली जो चेंज हो रही है, फिर मैंने एटम को बैलेंस किया, स्टेप टू पे चले गए, फिर मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, एक का चेंज इन दोनों में तो एक का मल्टीप्लाई सी एल टू और इस वाले में C L O three minus, और पांच का चेंज इन दोनों में तो पांच का मल्टीप्लाई इन दोनों में, पांच और एक छह हो गए, यहां तक पहुंच गए। अब क्या डिवाइड हो रहा है तो डिवाइड कर दो, कितने से डिवाइड हो रहा है, दो से डिवाइड कर दूं तो ये आ गया तीन सी एल टू, पांच सी एल माइनस और C L O three minus. अब बेसिक मीडियम का स्टेप फाइव और सिक्स फॉलो कर लो। क्या यहां कितने ऑक्सीजन है, जीरो ओ एटम्स, यहां कितने हैं, थ्री ओ एटम्स, तो किधर ज्यादा उधर कितने, तीन, तो तीन वाटर और तीन के डबल छह ओ एच माइनस इधर हो गया बैलेंस। तो final balance reaction three C L two, six O H minus, पांच C L minus, C L O three minus और तीन water is the final balance reaction. समझ गए? नोट करो, फिर एक और क्वेश्चन करवाता हूं इससे अच्छा, ठीक है, नोट कर लो इसे। चलो डिस्प्रोपोर्शनेशन का एक और क्वेश्चन देख लो, इससे थोड़ा अच्छा पिछले वाले से ये वाला, ठीक है, ध्यान से देखो क्या करते हो, एक अपनी तरफ से ऐड करते हो रिएक्टेंट और अब आप ऑक्सीडेशन नंबर लिखोगे जीरो जीरो माइनस थ्री और यहां फास्फोरस निकालोगे प्लस वन। अब चेंज निकालो, अच्छा पहले ये लगाओ, पहला निकाला आपने फाइंड ऑक्सीडेशन नंबर, अब ये तो लगाना है बैलेंस द एटम, यहां चार, इधर चार, यहां चार, इधर चार, हो गया काम। चलो बैलेंस हो गए, ये एटम बैलेंस हो गए। जीरो से माइनस तीन, तीन का चेंज, चार फास्फोरस, बारह का चेंज, ओके। अगला देखो जरा, जीरो से वन, एक का चेंज, चार फास्फोरस, चार का चेंज। अब उधर चार का इधर बारह का, तो इधर चार से डिवाइड कर दो, एक का चेंज, और इधर भी चार से कर दो, तीन का चेंज। तो तीन का चेंज किन दोनों में, इन दोनों में, तो तीन का मल्टीप्लाई इसमें इसमें होगा, और एक का एक का चेंज इन दोनों में, तो एक का मल्टीप्लाई इन दोनों में होगा, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। तो P4 इसमें तीन का चेंज था तो तीन का मल्टीप्लाई इधर करना, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। इसमें भी तीन का चेंज था तो इसमें एक का मल्टीप्लाई होगा, और तीन का इसमें तो चार इंटू तीन बारह, H two P O two negative. अब इनको ऐड कर लो, तीन और एक कितना, चार, ठीक है भाई, चार पी फोर, चार पी एच थ्री प्लस बारह H two P O two negative, H two P O two negative.
सही है। अब चार से डिवाइड हो रहा है, कर दो कर दो कर दो कर दो, P four P H three और तीन H two P O two negative. अब बताओ ऑक्सीजन, यहां जीरो ऑक्सीजन, यहां कितने, थ्री इंटू टू छह ऑक्सीजन, तो यहां छह वाटर जोड़ दो, जिधर ऑक्सीजन ज्यादा होते उधर ऐड करते बेसिक में, है ना, छह वाटर जोड़ दिए, इधर बारह OH माइनस जोड़ दिए। ऐसा करने से ऑक्सीजन तो आपका बैलेंस हुआ, लेकिन हाइड्रोजन बैलेंस नहीं हुआ, क्योंकि क्वेश्चन में पहले से ही H है। तो हाइड्रोजन यहां कितने, बारह एच, ध्यान से देखना आप जरा, यहां बारह एच, यहां तीन ये और तीन का डबल छह, छह और तीन नौ, नौ और बारह, बारह और नौ कितने, इक्कीस, इक्कीस हाइड्रोजन एटम। ठीक है, बहुत ध्यान से देखना अब। अब यहां बारह है, यहां इक्कीस है, ठीक है, नौ हाइड्रोजन कम है, किधर, इस तरफ। तो मैं यहां क्या कर रहा हूं, नाइन एच प्लस ऐड कर रहा हूं, हो गया बैलेंस। अब इस H plus को न्यूट्रलाइज कराना है क्योंकि बेसिक दिखाना है, तो ऑलरेडी इसमें OH माइनस इधर ही था, तो बारह OH माइनस में से नौ इसको दे दो, तो नौ H plus और नौ OH माइनस, तो नौ वाटर बन जाएंगे, तो यहां तीन OH माइनस बचेंगे, तो ऐसा दिखेगा तीन OH माइनस प्लस नौ water plus P four gives P H three plus तीन H two P O two negative और प्लस छह वाटर। सही है। अब यहां छह वाटर, यहां नौ वाटर, छह वाटर को यहां ले आओ, नौ वाटर में से माइनस कर दो, तीन वाटर, तो नेट बैलेंस रिएक्शन हो गई अब आपकी क्या, पी फोर प्लस तीन वाटर प्लस तीन O H minus gives P H three plus तीन H two P O two negative, final balance reaction. समझ गए बात को, हाइड्रोजन को कैसे बैलेंस करते हैं, H plus add करेंगे और H plus को न्यूट्रलाइज करा लेते हैं अपन। यहां हमने अपनी तरफ से OH माइनस क्यों नहीं मिलाया, क्योंकि यहीं मिल गए थे तो इसको ही दे दिए। समझ गए। तो ये हो गई आपकी कंप्लीट बैलेंसिंग। सारी चीजें हमने सीख ली, टाइप ऑफ रिएक्शन समझ लिए, बैलेंसिंग सीख ली अपन ने एसिडिक मीडियम में, बेसिक मीडियम में, और ये वाली डिस्प्रोपोर्शनेशन वाली। अब एक मैं आपको आयन इलेक्ट्रॉन मेथड वाला क्वेश्चन भी बता देता हूं कि आयन इलेक्ट्रॉन से कैसे होता है, उसके बाद फिर अपन इसके क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, फटाफट से इसको नोट करो। चलो आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन मैं इससे बता देता हूं, लेकिन आप ऑक्सीडेशन नंबर वाला मेथड रेडी रखना। एक समझ लो क्या होता है आयन इलेक्ट्रॉन मेथड को अपन हाफ रिएक्शन मेथड भी बोलते हैं। ठीक है, हाफ रिएक्शन मेथड भी इसका नाम है। क्या करना है इसमें, बहुत आसान है। सबसे पहले आप ये फाइंड करो कि ऑक्सीडेशन हाफ और रिडक्शन हाफ कौन सा है, मतलब ऑक्सीडेशन कहां रिडक्शन कहां हो रहा है। तो यहां प्लस टू से प्लस थ्री ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो दूसरे वाले में रिडक्शन हो रहा होगा। आप ऑक्सीडेशन नंबर से कैलकुलेट करके चेक कर सकते हो। तो मैं लिख रहा हूं यहां पर सबसे पहले ऑक्सीडेशन हाफ, ऑक्सीडेशन हाफ, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। ऑक्सीडेशन हाफ क्या है आपका, Fe two plus से क्या बन रहा है, Fe three plus. अब यहां प्लस टू है, यहां प्लस थ्री, तो यहां कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, चार्ज बैलेंस हो जाना चाहिए, तो एक इलेक्ट्रॉन। रिडक्शन हाफ, Reduction half, reduction half कैसा आएगा? ये वाला, दूसरा वाला, मतलब C R two O seven two negative से क्या बन रहा है? सी आर प्लस थ्री बन रहा है। तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री, तीन का चेंज है, दो सी आर यहां है तो पहले दो सी आर बैलेंस कर लो। छह से तीन कितने का चेंज है? तीन का, लेकिन दो सी आर है तो छह का चेंज, मतलब यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होंगे? छह इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होंगे। अब अगर यहां छह इलेक्ट्रॉन है तो यहां एक इलेक्ट्रॉन है, तो इसको आप क्या करो, छह से मल्टीप्लाई करो। तो इसको छह से मल्टीप्लाई करके लिखोगे तो एफ ई टू प्लस कितने, छह, छह F E three plus plus छह इलेक्ट्रॉन, सही है। और यहां पर आप ऑक्सीजन भी बैलेंस कर लो, सात ऑक्सीजन है तो यहां सात वाटर और सात के डबल एच प्लस दूसरी तरफ ऐड कर दो, सात एच टू हो गए। अब यहां हाइड्रोजन चौदह हो गए तो यहां फोर्टीन एच प्लस। तो ये मैं किसमें बता रहा हूं आपको, एसिडिक मीडियम में आयन इलेक्ट्रॉन बैलेंस बता रहा हूं, ठीक है, क्योंकि एच प्लस आ गया यहां। अब क्या है, इलेक्ट्रॉन यहां छह यूज हो रहे हैं, यहां छह निकल रहे हैं, तो अब ये जो दो रिएक्शन है इसको मैं वन और इसको टू बोल रहा हूं, इसको ऐड कर दूंगा, आंसर आ जाएगा। देखो क्या आएगा, छह सी, छह F E two plus plus C R two O seven two negative plus fourteen H plus, electron cut जाएंगे, gives two C R three plus और प्लस सेवन वाटर और प्लस कितने, छह एफ ई थ्री प्लस। देखो जरा हो गई बैलेंस। तो बहुत सिंपल सा, एक बार और समझ लो, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप समझ लो होता क्या है। आपको क्या करना, ऑक्सीडेशन रिडक्शन हाफ सेपरेट करने हैं। अब आप इलेक्ट्रॉन देख लो कितने इन्वॉल्व हुए चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर से, दोनों में ही, और दोनों में ही इलेक्ट्रॉन सेम बनाने हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन काटने हैं, ये ध्यान रखना आप। ऑक्सीजन बैलेंस किससे करोगे, वाटर से, और हाइड्रोजन बैलेंस एच प्लस से एसिडिक मीडियम में। अगर यही बेसिक होता तो हम क्या करते, OH माइनस और H2O का यूज करते, ठीक है, इस तरीके से करते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूं एग्जाम में अगर बैलेंसिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आया, क्योंकि बहुत रेयर चांस है आने के, अगर आया तो आपको ऑप्शन से कैसे पुट करना है। आप हिट एंड ट्रायल मेथड लगाओ, ये ट्रिक है इसकी, क्योंकि बैलेंसिंग में आपसे कोएफिशिएंट ही पूछेंगे या कभी सम ऑफ कोएफिशिएंट पूछ लेंगे क्या आएगा, तो आपको करना क्या है, आपको ऑप्शन से ही पुट कर देना आप, ठीक है। बाकी बैलेंसिंग तो हमने सीख ली, अगर ऑप्शन से हो रहा है तो अच्छी बात है, नहीं हो रहा तो बैलेंसिंग तो हम कर ही लेंगे ना ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से, ठीक है। और वैसे भी बैलेंसिंग वाला पार्ट और टाइप ऑफ रिएक्शन वाला पार्ट सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट है रिडॉक्स का Mole Concept-2 का। आज के लेक्चर से पहले जितना अपन ने पढ़ा है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, आज का लीस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर ये नहीं भी करके जाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन से पुट करके हम बैलेंसिंग कर लेंगे क्योंकि नाइन टेंथ में हमने ऐसा सीखा था, ठीक है। चलो नोट करो, फिर मैं आपको क्वेश्चन करके बता रहा हूं इसके ऑप्शन से कैसे पुट करके करोगे, ठीक है, लिख लो इसे।
चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूं हिट एंड ट्रायल मेथड कैसे लगाना है आपको, बाकी बैलेंसिंग आपको आती है वैसे भी कर सकते हो, ऑप्शन से कैसे चलना है। पहला क्वेश्चन देखो जरा क्या कह रहे हैं, एक्स वाई जेड ए और बी कॉफिशिएंट दे रखे हैं पूरी रिएक्शन में। अब आप ध्यान से देखो, ऑप्शन वाइज चलो, मान लो ए ऑप्शन लेते, अगर एक्स में यहां पे दो रखूं तो सी आर कितने हो जाएंगे मेरे पास, चार, सही है। अगर यहां सी आर चार है, इसका मतलब ए की वैल्यू चार होनी चाहिए। ऑप्शन चेक करो है क्या, नहीं। इसका मतलब मैं आपसे ये बोल सकता हूं क्या कि टू एक्स, ध्यान से देखना जरा, यहां two x is equal to A होना चाहिए, तभी तो सी आर बैलेंस होगा, सही बात है ना। तो अगर मैं एक्स को कुछ पुट करता हूं तो ए की वैल्यू एक्स की डबल आनी चाहिए। तो अगर मैं एक्स दो रखता हूं तो ए चार आना चाहिए, अगर एक्स वन रखता हूं तो ए दो आना चाहिए, अगर एक्स टू रखता हूं तो ए चार आना चाहिए, फिर से एक्स टू रखता हूं तो ए चार आना चाहिए। तो ध्यान से देखो जरा, एक्स दो पर ए चार है क्या, नहीं है, तो ये गलत है। एक्स एक पर ए दो है क्या, मतलब ये सही हो सकता है, और चेक कर लो। एक्स दो पर ए चार है क्या, गलत है। एक्स दो पर ए चार है क्या, नहीं है, तो यही आंसर आ गया आपका। ऐसे और भी चेक कर लो, अगर वाई एच है तो यहां कितने एच हैं, टू बी, एच एटम देखना, वाई एच एटम है यहां तो टू बी, मतलब y is equal to two B होना चाहिए, मतलब बी आप कुछ भी लो तो वाई क्या होना चाहिए, बी का डबल। तो जो ऑप्शन मेरा सही था वही चेक कर लो। अगर मेरे पास ये सात है तो उसका डबल चौदह होना चाहिए, बिल्कुल सही है, सिंपल सा है। और इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व कितने हैं वो कैसे निकालोगे, चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर से। ये तो एक हाफ रिएक्शन दे रखी है आपको, तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री कितने का चेंज है, तीन का चेंज, कितने सी आर, दो, नेट चेंज छह का, तो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व छह होने चाहिए, तो छह तो सभी में ही थे। खैर ऐसे चेक करना, ठीक है। अब थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन क्या हो जाता है जब आपको यहां कोफिशिएंट के बारे में ना बताएं, जैसे ये क्वेश्चन ध्यान से देखना जरा, यहां तो उन्होंने कोफिशिएंट लिखे हैं लेकिन यहां नहीं लिखे हैं, इसका ये नहीं कि वन वन है, तो यहां कुछ होंगे उन्होंने नहीं लिखा, नहीं लिखेंगे तो ऑप्शन से चलना पड़ेगा। कैसे, ध्यान से देखो, अगर मैं x को यहां वन लेता, ध्यान से, अगर मैं x को यहां वन लेता तो ऐसा दिखता, मैं एक बार लिख देता हूं, अगर वन होता तो ये MnO4 negative plus y क्या होता एट, एट एच प्लस, ध्यान से देखना, प्लस z क्या होता टेन, तो ten C two O four two negative. अब इसके अकॉर्डिंग उधर बैलेंस करेंगे और फिर चार्ज देखेंगे कैसे, यहां एक एम एन है, यहां एम एन कितने होंगे एक, तो M N two plus, plus यहां दस सी टू ओ फोर है, मतलब कार्बन कितने हैं बीस, तो यहां कितने होने चाहिए बीस C O two plus H two O, यहां पर यहां आठ एच है तो एच टू ओ कितने होने चाहिए चार, ऐसा सही बात है। अब देखो जरा यहां कितने हैं दस इंटू चार चालीस और चार फोर्टी फोर, बीस इंटू दो चालीस और चार forty four, oxygen balance, hydrogen भी बैलेंस होंगे, तभी तो अपन ने ये सब बैलेंस किया। अब चार्ज बैलेंस देखना बस आपको, क्या यहां इस पूरे के पूरे आयन पे एक नेगेटिव है, एच पे पूरा कितना है? आठ, क्यों? एट इंटू वन, आठ, या दस इंटू माइनस दो कितने? माइनस बीस, तो ये कितना हो गया? माइनस बीस और माइनस वन माइनस इक्कीस, और आठ उसमें से माइनस कर दो, तो इक्कीस में से आठ माइनस करना है तो तेरह आएगा, सही ना? तो माइनस तेरह चार्ज है यहां। इधर चेक करो, दो प्लस, बस, मतलब प्लस टू है यहां, माइनस थर्टीन, तो चार्ज बैलेंस थोड़ी है, मतलब ये गलत है। ऐसे चलना है। अब देखो दूसरा वाला बैलेंस करते हैं। अगर मैं बी ऑप्शन में पुट करूं क्या टू, ध्यान से देखना जरा, सेकंड वाला करके बता रहा हूं। अगर मैं इसको करता टू तो ये ऐसा दिखता टू, सिक्सटीन और फाइव, सिक्सटीन और फाइव, इसके अकॉर्डिंग वहां बैलेंस कर दे, दो एम एन तो यहां दो, सिक्सटीन एच प्लस तो यहां कितने आठ, और यहां पांच दस कार्बन तो यहां दस, फाइव का डबल टेन कार्बन तो वहां टेन। अब चार्ज देखो, अब देखना जरा चार्ज यहां कितना है, माइनस टू प्लस सिक्सटीन और माइनस टेन, यहां पे फाइव इंटू माइनस टू, तो सिक्सटीन में से बारह गया कितना, चार बचा। यहां चेक करो दो इंटू दो प्लस चार, मतलब ये सही है, तो सेकंड आंसर इसका सही है। ऐसे चेक करना आपको। तो हिट एंड ट्रायल मेथड आपको लगाना है। अगर सभी जगह कॉफिशिएंट है तब तो आप डायरेक्ट बहुत जल्दी हो जाएगा, अगर राइट साइड कॉफिशिएंट नहीं है तो आप क्या करो, पुट करके कॉफिशिएंट बराबर करके चार्ज निकालोगे। इस तरीके से आपको हिट एंड ट्रायल लगाना है। बाकी आपको नॉर्मल बैलेंसिंग आती है, H प्लस है, वाटर है, एसिडिक मीडियम में फटाफट से बैलेंस करके cross multiply oxidation number method लगा ही सकते हो, ठीक है। तो यहां पर अपना पूरा का पूरा चैप्टर हुआ खत्म। कौन सा वाला? रिडॉक्स। रिडॉक्स मतलब एनसीईआरटी का जो पार्ट टू है उसका पहला चैप्टर है रिडॉक्स। तो मोल कॉन्सेप्ट जो है वो मैंने फिर से बता देता हूं, तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है। पहला था Mole Concept-2, एनसीईआरटी के फर्स्ट पार्ट का first chapter some basic concept of chemistry वाला। सेकंड पार्ट है सेकंड वाली एनसीईआरटी का, मतलब इलेवेंथ का जो सेकंड पार्ट है उसका पहला चैप्टर रिडॉक्स। और इन दोनों चैप्टर में ही कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें निकल के आती हैं, जैसे टाइट्रेशन, तो उसको मैंने रखा है मोल थ्री में, जिसमें हम टाइट्रेशन पढ़ेंगे, एच टू ओ टू वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ओलियम पढ़ेंगे, हार्डनेस, मतलब सारी की सारी चीजें अपन वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस या Mole Concept-3 में कवर करेंगे। तो यहां तक का मैंने जो आपको डीपीपी दे रखी है उस डीपीपी को आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। जिसके पास डीपीपी नहीं है एप्लीकेशन पे जाके वहां से ले सकते हैं। तो डीपीपी सॉल्व करेंगे, रिडॉक्स की मैंने डाल रखी है। अब अपन मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट लेक्चर मतलब Mole Concept-3 में, ठीक है। तब तक आप रिवाइज करो, बढ़िया से पढ़ते रहो, इसको नोट कर लो आप।